पिहार के बाहु बली नेता आनंद मोहन के बेटी की शादी हो रही है और इसको लेकर तयार्या भी सुरू हो गई है जो यह आपको बता दे कि बिहार के बाहु बली नेता आनंद मोहन के घर में जल्द ही सहनाई गूजने वाली है उनके विधायक बेटी चेतन आनन जल्दी शादी के बंधन में बनने वाले हैं विधायक चेतन सिंग की साधी 3 मई को होने वाली है इससे पहले 24 अप्रेल को उनकी सगाई होगी बेटी की साधी के लिए आनन मोहन जेल से पैरोल पर बाहर निकल गए है साधिया आपको बता दे कि आनन मोहन की विधायक बेटी की सगाई होने वाली है इसके बाद 3 मै को इनकी सगाई होने वाली है और इस साधी में बिहार के कई दिगज नहींता सरीक होंगे जिसमें की मुख्य मंत्र नितीश कुमार टिप्टी सीम तिजस्वी यादो मंत्री तीज प्रताप यादो सहीत तमाम दिगज निताओं को निमंत्र अनभेजा गया है आपको पता दें कि इसी साल फरवरी में आनंद मोहन की बेटी सुर्भी आनंद की शादी हुई थी इस शादी में बिहार के सीम नितीश कुमार ललन सिंग सहीत करीब 15,000 महमान शामिल हुए थे वहीं चेतन आनंद वर्तमान में राज़त की विधायक है तो वहीं उनकी होने वाली पतनी का नाम आयूशी है और वह पेसे से डॉक्टर है चेतन आनंद की शादी उत्राखंड से की जाएगी बेटे की साधी की तयार्यों का जायजा लेने के लिए 14 अप्रेल को आनंद मोहन अपनी पतनी लवली आनंद मोहन के साथ उत्राखंड गय थे जहां उनका भव्य स्वागत भी किया गया जादे आपको बता दे कि आयूशी जो की शेतन आनंद की पत्नी बनने वाली है वो हव्य साली जीले के रागोपोर में स्थेत रामदौली गाउं की रहने वाली है वह MBBS करने के बाद MD की पढ़ाई भी कर रही है आयूशी टेनिस प्रेयर भी है और कई सारे खिताब उन्होंने अपने नाम किया है आयूशी की मा रेणू सिंग और पिटा थाकुर अभय कुमार सिंग भी डॉक्टर है वह उनका भाई भी मेडिकल की तयारी कर रहा है तो आपको बता दे कि यह जो शादी आनंद मोहन के घर होने वाली है उसमें कई बिहार के बड़े नेता और बिहार के कई बड़े चहरे आपको देखने को मिलेंगे कि आपको बता दे कि इस से पहले जब सुर्भी आनंद की शादी हुई थी तो वह भी काफी चर्चा का विशय बनी हुई थी कई दिनों तक सुर्भी की स्रादी शुर्ख्यों में बनी रही यहां तक कि आपको पता दे कि शादी में खुद मुख्यमंत्र नितीश कुमार ने सिर्कत की थी और उन्होंने लगबग 2 घंटे तक वहाँ समय बिताया आपको पता दे कि साधी को लेकर कि आनन मोहन के घर में जोरो-शोरो से तैयारिया चल रही है और आनन बोहन इस चादी के लिए जेल से पैरोल पर बाहर आये थे।